ShabdokaMaidan इस चैनल ने एक सवाल पूछा है कि अगर किसी के घर में मृत्यु हो गई तो उनके रिश्तेदारों को किस ढंग से उनकी सांत्वना करे ईश्वर का नाम लिए बगैर। आ, काफ़ी डिफिकल्ट सवाल आपने पूछा है। किसी की मृत्यु होने के बाद नज़दीक के लोगों को समझाना बहुत कठिन होता है, क्योंकि ये इतना बड़ा लॉस होता है कि जो कभी वापस नहीं आ सकता है। और अक्सर फिर लोग एक दूसरे को समझाते वक्त कहते हैं कि भाई ईश्वर की इच्छा थी, उसकी इच्छा के आगे किसी का क्या चलता है, इतने ही दिन तय थे, उतने दिन पूरे हो गए और फिर हमारी ये प्रिय व्यक्ति हम में से चली गई। अब वो एक्सीडेंट में गई, बीमारी से गई और किसी कारण से गई, इतने ही दिन तय थे, ईश्वर की इच्छा थी। और हम लोगों को लगता है कि इसके कारण आदमी समझ पाता है इस बात को और वो अपने आप को समझा पाता है कि भाई क्या करेंगे, ईश्वर ईश्वर की इच्छा के आगे तो किसी का नहीं चलता है। लेकिन क्या यह सही बात है? किसी को भी इतने दुख में समझाना, उसका ढांढस बंधाना या फिर उसका सांत्वन करना बहुत कठिन बात होती है। लेकिन ईश्वर का नाम लेकर जितना सांत्वन करना कठिन होता है, उतना ही नाम न लेते हुए भी कठिन होने वाला है। उससे ज़्यादा कठिन होने की गुंजाइश नहीं है, चाहे आप ईश्वर का नाम ले चाहे ना ले। लेकिन हम में से हर व्यक्ति को मालूम है कि जो जो पैदा होता है, जन्म लेता है, वो हर व्यक्ति कभी ना कभी ये दुनिया छोड़कर जाता है, यानी उसकी मृत्यु हो जाती है। ये इतना ही सत्य है जो हम कभी झूठला नहीं सकते। हर इंसान को कभी ना कभी मरना है, आज नहीं तो कल मरना है, कल नहीं तो परसों मरना है, लेकिन मरना है। तो हमारे जीवन की ये सच्चाई है, मृत्यु ये सच्चाई है। यही बात भी समझाई जा सकती है। भाई हमारी कितनी भी इच्छा हो, हमारा कितना भी प्रेम हो, तो भी जिस व्यक्ति ने जन्म लिया है उसकी मृत्यु संभव है और मृत्यु अटल है, वो टाली नहीं जा सकती। और ये टाली न जाने वाली मृत्यु कभी भी संभव है, कभी एक्सीडेंट के कारण संभव है, कभी बीमारी के कारण संभव है, कभी और किसी कारण के किसी कारण के कारण संभव है।
ये भी बात समझाई जा सकती है। आखिरी में इंसान अपने आप को समझाता किस आधार पर है, जो उसकी खुद की समझ है, उसकी धारणा है, उस पर जिस ढंग के संस्कार हुए हैं, उसके आधार पर उसको जल्दी से समझ आती है या फिर उसको एक्सेप्ट कर पाता है। जैसे कई लोग नसीब पर विश्वास रखते हैं, आम आदमी भारत में जो पैदा होता है वो नसीब पर विश्वास रखता है, भाई नसीब में इतने ही दिन लिखे थे, उतने ही दिन की जिंदगी थी। ये उसके लिए समझना भी आसान है और समझाना भी आसान है, ऐसा हमको लगता है। लेकिन मृत्यु का लॉस जो होता है, मृत्यु के कारण जो हमारी क्षति होती है, नुकसान जो होता है नज़दीक के लोगों का, वो इतना ज़्यादा होता है, कभी भर के न आने वाला होता है कि उसका दुख तो उतना ही होता है। चाहे आप इस बात को समझ के दुख को अनुभव कीजिए, चाहे ना समझ के अनुभव कीजिए। इसलिए जो व्यक्ति इन चीज़ों को नहीं मानता है उसको भी समझाना संभव है, और जो व्यक्ति इसको मानता है उसको ये मान्यता के साथ में उसको समझाना संभव है। दोनों को संभव है। समझो ऐसी बात है कि आप जिस व्यक्ति के घर गए हो, आपके परिचित जिनकी मृत्यु हुई, उनके रिश्तेदार सभी भगवान को मानने वाले हैं, इसलिए आपने भगवान का नाम लेकर ही उनको समझाना चाहिए, आवश्यक नहीं है। आप ऐसा भी कह सकते हो ठीक है, जो हुआ वो बुरा हुआ, नहीं होता तो बहुत ज़्यादा अच्छा था, लेकिन हम अपेक्षा करते हैं वहाँ वैसे ही होगा, ये तो जीवन की सच्चाई नहीं है। तो जो हुआ वो हमने एक्सेप्ट करना चाहिए, एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए, और हर एक को ये एक्सेप्ट करना होता है। इस लाइंस का भी वार्तालाप आप कर सकते हो। और मुझे लगता है कि कई बार शब्दों की भी आवश्यकता नहीं होती है। शब्दों से भी बढ़िया होता है कि आप उनके साथ बैठ जाइए, उनके दुख में शामिल हो जाइए। अगर आपके अच्छे परिचित है तो उनके कंधे पर हाथ रखिए, केवल कंधा सहलाइए। ना ईश्वर के नाम लेने की ज़रूरत है, ना और कोई बात करने की ज़रूरत है। केवल सहलाइए, थपथपाइए, थोड़ी देर बैठिए उनके साथ में, और फिर अगर ज़्यादा समय आपको गुजारना है तो इसी ढंग से उनके साथ में गुजारिए। वो कुछ बोलते हैं वो केवल सुनिए। अक्सर ऐसा होता है कि ऐसे घरों में लोग क्यों ये हुआ, वो व्यक्ति की मृत्यु क्यों हुई, इसके पीछे के कारण आपको बताएंगे, कुछ यादें बताएंगे। शांति से सुनते रहिए, बीच बीच में उनके हाथों को या फिर पीठ को थपथपाइए।
मुझे लगता है इससे भी बहुत बड़ा सांत्वन मिलता है। केवल सुनने से भी बहुत बड़ा सांत्वन आप दे सकते हो, आपके बॉडी लैंग्वेज के जरिए दे सकते हो। शब्दों की हमेशा जरूरत होती है, ऐसी बात नहीं है। इसलिए आपने जो पूछा वो डिफिकल्ट है। किसी का भी सांत्वन करना, ईश्वर के नाम के साथ भी सांत्वन करना कठिन है, नाम न लेते हुए भी सांत्वन करना कठिन है, लेकिन सांत्वन करना तो संभव है। कठिन है लेकिन संभव है। और मुझे लगता है इतना जेस्चर भी काफ़ी हो सकता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।